Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Korean B L Color Rush two के एपिसोड एट यानी लास्ट एपिसोड का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करूंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना करें। सेयॉन सबसे फाइट कर लेता है। योनू उससे पूछता है क्या तुम ठीक हो? सेयॉन हाँ कहता है। तभी पीछे से एक आदमी सेयॉन पर अटैक करने वाला होता है। योनू सेयॉन को कहता है तुम बच के रहो, लेकिन सेयॉन तब तक संभल नहीं पाता है और वो आदमी सेयॉन पर अटैक कर देता है। सेयॉन के सर पर चोट लग जाती है। योनू सेयॉन को कहता है तुम बेहोश मत होना। सेयॉन कहता है मुझे माफ़ कर दो, मुझे पता है कि तुम सिर्फ यूहान को प्यार करते हो और आज नहीं तो कल तुम मुझे छोड़कर चले जाओगे, इसलिए मैं सिर्फ ये याद रखना चाहता हूँ कि मैंने तुम्हें कैसे प्यार किया और कैसे प्रोटेक्ट किया। मैं ये बिल्कुल याद नहीं रखना चाहता कि तुम मुझे कैसे छोड़कर गए। योनू कहता है तुम ऐसा मत कहो, हम बाहर ज़रूर निकलेंगे यहाँ से, हमें यहाँ से ज़िंदा वापस जाना है। तभी सेयॉन बेहोश हो जाता है। योनू रोने लगता है। अगले सीन में योनू सीधे चलता जा रहा होता है, तभी उसे मिंजे मिलता है। योनू उससे पूछता है यूहान कहाँ पर है? मिंजे कहता है वो तुम्हारे साथ है, लेकिन वो यूहान होगा कि नहीं ये मुझे नहीं पता। योनू कहता है तुम कहना क्या चाहते हो? तभी योनू की आँख खुल जाती है। योनू ये सपने में देख रहा होता है। योनू की जब आँख खुलती है तो उसके सामने उसकी आंटी ईरांग होती है। ईरांग योनू को देखकर कहती है अच्छा है तुम अभी तक ज़िंदा हो, लेकिन मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगी ये तुम्हारे डिस्चार्ज होने के बाद ही तुम्हें पता चलेगा। योनू कहता है मुझे माफ़ कर दीजिए। ईरांग कहती है तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, तुम्हारा दोस्त तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। साइड से सेयॉन पूछता है योनू क्या तुम ठीक हो? योनू उठकर बैठ जाता है। ईरांग कहती है ये इस हालत में है फिर भी तुम्हारी चिंता कर रहा है, पता नहीं तुम्हारे लिए इतने सारे लड़के चिंता क्यों करते हैं। योनू बेड पर से उठने लगता है तो उसकी आंटी उसे मारने लगती है और कहती है तुमने इतना डेंजरस स्टेप उठाया ही क्यों? योनू कहता है मुझे चोट लग रही है आंटी। ईरांग कहती है तुम्हें क्या लगा तुम इस तरह से बच जाओगे? सेयॉन कहने लगता है आंटी मेरी गलती है, आप उसे मत मारिए। ईरांग कहती है मैं समझ गई, तो तुम जहाँ पे हो वहीं पे बैठे रहो और जल्दी से ठीक हो जाओ। सेयॉन मान जाता है। ईरांग कहती है जब हमें नर्ड कैंडी कंपनी के बारे में पता लगा तो हमें ये भी पता लगा कि ग्रे स्केल और मस्कन दोनों एक ही चीज़ें हैं। पुलिस ने वहाँ के मैनेजर्स को अरेस्ट कर लिया है। योनू पूछता है कि आपने सांगजे को अरेस्ट किया? मुझे लगता है वो इन सब के पीछे है और मोनो वाइफ यानी कि ह्योंजू उसकी साथी है। ईरांग कहती है हमने उन्हें खो दिया है, लेकिन अब जब वो क्रिमिनल लिस्ट में आ गए हैं तो पुलिस उन्हें जल्द ही ढूंढ लेगी। ईरांग कहती है तुम यहीं पर रहो, मुझे एक ट्रिप पर जाना है, हम सांगजे को ज़रूर ढूंढ लेंगे और वो सब लाइव एयर होगा, तो तुम लाइव देखते रहना और तुम्हें कुछ भी पता चले तो तुम हमें ज़रूर बताना।
तुम नर्व कैंडी में एक बार जा चुके हो तो तुम्हें ज़्यादा पता होगा। योनू कहता है ठीक है, मैं उस प्लेस को अच्छे से जानता हूँ, मैं आपको बता दूंगा। ईरांग कहती है क्या ये प्राउड करने वाली चीज़ है? तुम वहाँ गए तो गए, तुम्हें इस तरह से हर्ट नहीं होना चाहिए था। ईरांग ये कहकर चली जाती है। योनू सेयोन से पूछता है क्या तुम सच में ठीक हो? सेयोन कहता है मैं सच में ठीक हूँ, तो तुम चिंता मत करो। सेयोन अपना हाथ हिलाकर दिखाने लगता है तो योनू कहता है तुम हाथ मत हिलाओ, तुम्हें चोट लगी हुई है। योनू मन में सोचता है सेयोन को इतनी ज़्यादा चोट लगी हुई है फिर भी वो मेरी चिंता कर रहा था, ये सच में बहुत अच्छा है। अगले सीन में जूहेंग और मिंजे योनू से मिलने आते हैं। योनू उन्हें आने के लिए thanks कहता है। योनू कहता है तुम लोगों ने वो ब्रॉडकास्ट करवाया था ना? दोनों हाँ कहते हैं। जूहेंग कहता है तुम्हें कैसे पता? योनू कहता है तुम दोनों को मैं अच्छे से जानता हूँ। तभी साइड से सेयोंग कहता है हेलो। दोनों उसे देखकर चौंक जाते हैं और कहते हैं तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तीनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। ईरांग उस जगह पर आ जाती है जहाँ पे बहुत सारी डेड बॉडीज़ मिली थी और वो लाइव में ये सब टेलीकास्ट कर रही होती है। ईरांग बताती है यहाँ पे बहुत सारी डेड बॉडीज़ मिली थी जो कि रेन में बहते बहते यहाँ पर आ गई है। तभी सांगजे वहाँ से कुछ लेकर जा रहा होता है। ईरांग जो उसे नहीं पहचान पाती है वो उसको विलेजर समझ लेती है और पूछती है आप विलेजर हैं ना, क्या आप मुझे इस रिजर्वर के बारे में कुछ बता सकते हैं? सांगजे कहता है मैं कुछ नहीं जानता हूँ और यहाँ के गांव वाले भी कुछ नहीं जानते हैं। ये कहकर वो जाने लगता है। तभी योनू जो ये लाइव देख रहा होता है सांगजे को पहचान लेता है और तुरंत ईरांग के नंबर पर कॉल करता है। ईरांग का फ़ोन वहाँ पे किसी और के पास होता है। योनू उसे बता देता है कि वो सांगजे है जो अभी भागा है वहाँ से। वो आदमी सबको सांगजे को पकड़ने को कहता है। ईरांग भी उसके पीछे भागने लगती है। सांगजे जब देखता है कि लोग उसका पीछा कर रहे हैं तो उसके हाथ में जो था वो वहीं पर छोड़ देता है और भागने लगता है, लेकिन सांगजे को सब पकड़ लेते हैं। पुलिस उसे मर्डर और फ्रॉड के जुर्म में अरेस्ट कर लेती है। ईरांग सांगजे को थप्पड़ मारती है। पुलिस सांगजे को ले जाने लगती है। ईरांग लाइव में बताती है कि सांगजे इस जगह पर बराबर आता था और यहाँ पे वो विलेजर होने का नाटक करता था और नाटक करता था कि वो यहाँ पे फिशिंग करने आया है। ईरांग ये सब बता ही रही होती है तभी ईरांग की नज़र नदी में बहते हुए एक येलो कलर के हेयर बैंड पर जाती है। तभी उसे योनू की बात आती है कि योनू की माँ एक येलो कलर का हेयर बैंड पहने हुई थी उस दिन जिस दिन वो गायब हुई थी, और वो वही हेयर बैंड था जो कि ईरांग ने उसे गिफ्ट किया था। ईरांग ये याद करके चौंक जाती है और आगे बढ़ने लगती है। तभी वहाँ खड़ा एक आदमी उसे रोक लेता है और कहता है क्या हुआ? ईरांग अपनी बहन का नाम लेकर रोने लगती है वहाँ पर, क्योंकि वो समझ जाती है कि उसकी बहन की मौत हो गई हुई है। अगले सीन में योनू मन में कहता है कि कभी कभी हम जो सोचते हैं वो सच हो जाता है, लेकिन जब ये सब हुआ तो ना जाने कैसे मैंने खुद को संभाल लिया। मुझे शौक ज़रूर था कि मेरी माँ की मौत हो चुकी है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे इस बात की तसल्ली थी कि कम से कम अब वो अच्छी जगह पे चली गई हैं, उस नर्क से बचकर। अगले सीन में योनू और सेयोन एक जगह पर खड़े होते हैं। योनू कहता है मैं इस जगह को छोड़कर जाने वाला हूँ, मेरे जाने के बाद तुम ज़रूर अपने प्रोब से मिल लोगे।
तुम भी एक मोनो हो और मैं भी एक मोनो हूँ, हमारे बीच में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं हो सकता है। योनू कहता है ये मेरा पहला और आखिरी प्रेजेंट है तुम्हारे लिए। ये कहकर योनू सेह्योन को किस करता है। योनू कहता है मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, लेकिन तुम प्लीज़ मुझे भूलना मत, इस पल को हमेशा याद रखना। सेह्योन कहता है मैं तुम्हें कभी भी नहीं भूलूंगा क्योंकि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। ये कहकर सेह्योन योनू को किस करता है। तभी योनू कहता है तुम ये क्या कर रहे हो। तभी सेह्योन को पता चलता है कि वो ये सब सपना देख रहा है और योनू ने उसे किस नहीं किया है। योनू सेह्योन को कहता है चलो मैं तुम्हें ट्रीट दूंगा। दोनों मस्ती मजाक करके जाने लगते हैं और यहीं पर सीरीज़ के ऑफिशियल सीन्स की एंडिंग हो जाती है। तभी अगले सीन में दिखाया जाता है कि ह्योंजू यूहा हॉस्पिटल के वी I P ward में आती है। ह्योंजू वहाँ पर आकर कहती है तुम अभी तक बेहोश हो। ह्योंजू बैठ जाती है। ह्योंजू कहती है यूहान उठ जाओ, योनू तुमसे मिलना चाहता है। तभी बेड पर लेटे हुआ इंसान आंखें खोल देता है। ह्योंजू स्माइल करती है और यहीं पे ये एपिसोड और सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। तो friends that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.